हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश का आधुनिक इतिहास। वीडियो में डिस्कस क्वेश्चन आंसर और MCQ. तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें, महाराजा रणजीत सिंह ने किस वर्ष संसार चंद से कांगड़ा किला प्राप्त किया? 1809 में। सन सतारह सौ सत्तर में राजा घमंडचंद को अपने साम्राज्य का विस्तार करने से उसे हराकर किसने रोका था? जैसा सिंह रामगढ़िया। राजा संसार चंद की हिमाचल प्रदेश में एक स्वतंत्र हिंदू राज्य के गठन की महत्वाकांक्षा को किसने ध्वस्त किया? महाराजा रणजीत सिंह ने। बारह मिसलों में विभाजित किस सिख ने हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्से कांगड़ा पर अठारह सौ नौ ईस्वी में राज किया? महाराजा रणजीत सिंह, देसा सिंह मजीठिया ने। जयसिंह कन्हैया ने किससे कांगड़ा किला खाली करवाया था? जीवा खान। महाराजा रणजीत सिंह को फौजों ने किस वर्ष मंडी पर कब्जा किया? अठारह सौ उनतालीस में। महाराजा रणजीत सिंह ने कुल्लू की यात्रा कब की? 1808 में। 9 मार्च 1846 को सिखों ने अंग्रेज़ों को युद्ध क्षति के रूप में क्या दिया? कुल्लू, कांगड़ा और लाहौल स्पीति। संसारचंद के पुत्र का नाम जिसका युद्ध रणजीत सिंह से हुआ था, अनिरुद्ध। सतलुज नदी के दक्षिण के सभी पहाड़ी क्षेत्रों को सिखों ने ब्रिटिशरों की किस संधि के द्वारा सौंपा था? लोहार संधि 1846 में हुई थी। 1805 ईस्वी में गोरखा सेना का नेतृत्व किसने किया जिसने कांगड़ा पर आक्रमण किया था? अमर सिंह थापा। गोरखों और ब्रिटिश के बीच सुगौली की संधि पर किस वर्ष हस्ताक्षर हुए? 1815 ईस्वी में। 1815 ईस्वी की सुगौली की संधि का हिमाचल प्रदेश व उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों पर क्या राजनीतिक प्रभाव पड़ा? गोरखों का इस क्षेत्र से प्रभाव खत्म व अंग्रेजों का प्रभाव शुरू। किस संधि द्वारा गोरखाओं ने 1815 ईस्वी में पहाड़ी रियासतों पर अपना दावा छोड़ दिया? सुगौली की संधि। गोरखों ने अमर सिंह थापा के नेतृत्व में सन 1805 से सन 1809 तक क्या किया? महल मोरियों में संसार चंद को हराकर कांगड़ा किले में छिपने के लिए मजबूर। 1815 के मलौन और रामपुर शहर का युद्ध का परिणाम क्या था? गोरखा पराजय। गोरखों ने बुशहर रियासत के हिस्सों पर कब्जा किस अवधि के दौरान किया था? 1803-1815 के बीच। चौपाल, जुब्बल और रावीगढ़ क्षेत्रों में गोरखाओं के विरुद्ध अभियान का नेतृत्व किसने किया? जेम्स वेली फ्रेजर ने। कालका के निकट वो कौन सा पर्वतीय स्थल था जहां पर उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में अंग्रेज राजनीतिक प्रतिनिधि ने रहना प्रारंभ किया था? सबाथू। कांगड़ा, कुल्लू और लाहौल स्पीति क्षेत्रों को कब अंग्रेज शासकों ने एक जिले के रूप में संगठित किया? 16 मार्च 1846 को। गोरखों एवं ब्रिटिश के बीच सगौली की संधि किस वर्ष हुई? 1815 में। जब अंग्रेजों ने 1814 में हिमाचल प्रदेश पर आक्रमण किया तो हिमाचली शासकों ने किसके विरुद्ध युद्ध किया था? गोरखों के विरुद्ध अमर सिंह थापा ने। किस अंग्रेज सेनापति ने गोरखों को हराकर उन्हें 1815 ईस्वी में सुगौली की संधि करने पर विवश किया? डेविड ऑक्टरलोनी ने। गोरखों को भगाकर हिमाचल प्रदेश की पहाड़ी रियासतों पर अंग्रेजों की सत्ता स्थापित करने वाला पहला सेनापति डेविड ऑक्टरलोनी। किस वर्ष महारानी विक्टोरिया ने स्वयं को भारत की सामग्री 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 घोषित किया?
अठारह सौ छिहत्तर में। तिब्बत पर रूस की छाया पड़ने पर लॉर्ड डलहौजी अपना ग्रीष्मकालीन मुख्यालय कहाँ पर ले गया था? चीनी कल्पा में। बेगार क्या है? लोगों से बिना मजदूरी के काम करवाना, यानी कि काम करवाना और पैसे ना देना। बेट क्या है? भूमि के बदले सेवा। शिमला में बेगार प्रथा के विरुद्ध सबसे पहले किसने आवाज़ उठाई? सैमुअल इवान स्टोक्स ने। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश की किस रियासत में उन्नीस सौ उनतालीस में प्रजामंडल ने बेगार प्रथा को समाप्त करने की मांग की? आंसर धामी रियासत ने। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में हिमाचल प्रदेश की किस देशी रियासत ने अंग्रेज शासकों का साथ नहीं दिया था? रामपुर बुशहर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कहलूर का राजा कौन था? हीराचंद। कुल्लू के किस देशभक्त नेता ने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया, जिसके बाद उसे उसके सलाहकार बीर सिंह सहित फांसी दी गई? प्रताप सिंह। जत्तो की नसीरी सैनिक टुकड़ी के सूबेदार भीम सिंह थे। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के नेता। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को शिमला में किसने दबाया? विलियम हे डिप्टी कमिश्नर ने। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय शिमला पहाड़ी क्षेत्रों का कमांडर इन चीफ कौन था? जनरल एनसन। प्रताप सिंह और बीर सिंह को कुल्लू क्षेत्र में विद्रोह को बढ़ावा देने के जुर्म में कहाँ फांसी की सजा दी गई? धर्मशाला में। क्योंथल के शासक को राणा से राजा का खिताब कब प्रदान किया गया? अठारह सौ सत्तावन में। हिमाचल प्रदेश अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय किन छावनियों ने सुरक्षा प्रदान की थी? डगशाई सुबाथू होगा यहाँ पे, सुबाथू और कसौली छावनी, ठीक है। नेक्स्ट अगस्त सितंबर 1946 की Himalayan hill states regional council की कॉन्फ्रेंस में किसे अध्यक्ष चुना गया? बाईस परमार को। हिमाचल प्रदेश का धामी गोलीकांड करवाया गया दलीप सिंह राणा ने, ठीक है। धामी गोलीकांड कब हुआ? 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। हिमालयन पहाड़ी राज्य प्रांतीय का परिषद का मुख्यालय स्थित था शिमला में। हिमालयन पहाड़ी राज्य प्रांतीय परिषद ने 1948 में अल्पकालीन सरकार की व्यवस्था की, जिसके प्रथम अध्यक्ष थे शिवानंद रामोल। 1914-15 के बीच मंडी के मियां जवाहर सिंह को रियासत के शासक ने कारावास की सजा क्यों दी? मंडी में गद्दर पार्टी की स्थापना के लिए। मियां चूचू कौन थे? सिरमौर के स्वतंत्रता सेनानी आंदोलनकारी थे, ठीक है। उन्नीस सौ उनतालीस को धामी गोलीकांड कहाँ पर हुआ था? हलो कैनेडी चौक पर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस शिमला शाखा कब बनी? 1920 में। धामी गोलीकांड 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में कितने लोग शहीद हुए? दो लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहाड़ी नेताओं का राजनीतिक गुरु किसे माना जाता है? चौधरी शेरजंग को। महात्मा गांधी के निर्देश पर नेहरू ने धामी गोलीकांड जांच के लिए किस अधिकारी को नियुक्त किया? दूनी चंद को। जून 1914 में लाला हरदयाल ने किस संस्था की स्थापना की? गद्दर पार्टी की। हरदेव के किस साथी को लाहौर षड्यंत्र में फांसी की सजा दी गई? भाई हृदयाराम को। 1946 में सर्वप्रथम किसने अलग पहाड़ी राज्यों की स्थापना की मांग की? ठाकुर हजारा सिंह ने। सिरमौर के किस आंदोलन से वैद्य सूरज सिंह का नाम जुड़ा हुआ है? पजोता आंदोलन 1942 में हुआ था। किस वामपंथी हिंदी उपन्यासकार ने अपने प्रारंभिक दिनों में हिमाचल प्रदेश में क्रांतिकारियों के साथ कार्य किया था? यशपाल ने। हिमाचल प्रदेश के किस नेता को राजभक्त न होने के संदेह में सिरमौर राज्य से निष्कासित कर दिया गया था? बाईस परमार को। राष्ट्रीय आंदोलन का समर्थन करने के कारण भज्जी रियासत के किस राणा को अंग्रेजों ने अपदस्थ कर दिया था? राणा रुद्रपाल को। किस देशी रियासत ने उन्नीस में आज़ादी के बाद भारत में विलय के लिए प्रारंभ में मना किया था? चलिए अब डिस्कस करते हैं MCQ क्वेश्चन नंबर वन। किस रियासत का राजा सन 1840 के आसपास सिखों की सेना के आक्रमण से बचने के लिए पहाड़ों की ओर भाग गया था? Mandi, Suket, Kullu, Kahlur. Correct answer option C Kullu. नौ किस रियासत के राजा को 1840 ईस्वी के आसपास सिख सेना ने बंदी बना लिया? सुकेत, मंडी, कुल्लू एंड सभी। करेक्ट आंसर है option B Mandi. Next question है क्वेश्चन थ्री। 1840 ईस्वी के आसपास सुकेत और मंडी रियासतों के विरुद्ध किसने सिख सेना का नेतृत्व किया? रंजीत सिंह ने, जनरल वेंचुरा शेर सिंह ने, जस्सा सिंह रामगढ़िया ने। Correct answer option B general Ventura. Maharaja Ranjit Singh ने राजा रणवीर चंद को 1846 ईस्वी के आसपास कौन सी जागीर प्रदान की थी? पथियार और खरोट की, लो सोलह सिंगी और Chaumukhi, Sujanpur Tihra, Mahal Morio. Correct answer option D Mahal Morio. Question five, सिखों से अपनी स्वाधीनता हारने वाला कांगड़ा समूह का अंतिम राज्य था। Kutlehar, Guler, Tatarpur, Kullu. Correct answer है ऑप्शन डी कुल्लू। कांगड़ा की पहाड़ियों पर आक्रमण करने वाला पहला सिख सरदार था। Jassa Singh Ramgarhia, Jai Singh Kanhaiya, Gurbaksh Singh, Maharaja Ranjit Singh. Correct answer option A Jassa Singh Ramgarhia. Now question seven, Jai Singh Kanhaiya ने किस वर्ष जस्सा सिंह रामगढ़िया को पराजित कर कांगड़ा पर कब्जा किया? सतारह सौ सत्तर में, सतारह सौ पचहत्तर, सतारह सौ अस्सी, सतारह सौ पंचासी में। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी सतारह सौ पचहत्तर में। क्वेश्चन एट, दतारपुर रियासत किस वर्ष महाराजा रणजीत सिंह के अधीन आई? सतारह सौ नौ में, सतारह सौ उनासी में, सतारह सौ नाइन्टी नाइन में, अठारह सौ नौ में। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी अठारह सौ नौ में। Now question nine, किस वर्ष में सिख जनरल जोरावर सिंह ने अपने सिख राज्यों में लाहौल स्पीति के क्षेत्र को मिला लिया? सतारह सौ सैंतीस में, पंद्रह सौ तिहत्तर में, अठारह सौ बयालीस में, सोलह सौ सत्ताईस में। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी अठारह सौ बयालीस। गोरखा को पराजित करने के बाद महाराजा रणजीत सिंह द्वारा नियुक्त किए कांगड़ा हिल के प्रथम नाजिम या राज्यपाल कौन थे? Desa Singh Majithia, Dhyan Singh, Bhan Singh, Vir Singh. Correct answer option A Desa Singh Majithia. Now question eleven, सन सतारह सत्तर में किसने राजा घमंडचंद को नजराना देने पर विवश कर दिया था? Ahmad Shah Abdali, Jassa Singh Ramgarhia, Amar Singh Thapa, option D Jai Singh. Correct answer है option A Jassa Singh. Question twelve सत्रह सौ फिफ्टी नाइन में अहमद शाह दुरानी ने किसे पंजाब का गवर्नर नियुक्त किया था? घमंडचंद को, हमीरचंद को, अभयचंद को, गुमान चंद को। Correct answer option A Ghamandchand को। Now question thirteen, किस वर्ष सिख सेनाओं ने मंडी के कमलागढ़ दुर्ग पर कब्जा कर लिया था? 1860 में, 1850 में, 1840, 1830 में। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी 1840। राजा संसारचंद और महाराजा रणजीत सिंह के बीच ज्वालामुखी की संधि किस वर्ष हुई? 1806 में, 1807, 1808, 1809। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी 1809 में। अठारह सौ छियालीस छहत्तर ईस्वी तक गुलेर किस रियासती राज्य का भाग था? Kangra, Chamba, Sikh Punjab, option D Jammu. Correct answer C Sikh Punjab. Maharaja Ranjit Singh ने किस वर्ष जसवान राज्य को हड़प लिया था? 1809, 1812, 1814, 1818। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है 1814 में। क्वेश्चन सेवनटीन, महाराजा संसार चंद की मृत्यु किस वर्ष हुई? 1823, अठारह सौ अट्ठावन, सतारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ दो। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है 1823। बिलासपुर के किस राजा ने कांगड़ा के राजा संसारचंद के विरुद्ध सहायता के लिए गोरखाओं को निमंत्रण दिया? Bhimchand, Mahanchand, Devichand, D Khadakchand. Correct answer option B Mahanchand. Now question nineteen, मई 1815 में किस किले के पास अंग्रेजों और गोरखाओं में युद्ध हुआ जिसमें भक्ति थापा मारा गया? Option A Malaun, option B Kamla, option C Kotla, option D Lohgarh. Correct answer option A Malaun. Now question बीस है, महल मोरियो नामक ऐतिहासिक स्थल जहां राजा संसारचंद एवं गोरखों के बीच युद्ध हुआ था कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए चंबा में, option C B Shimla, option C Kangra, option D Hamirpur. Correct answer option D Hamirpur में। कौन सी संधि शिमला की पहाड़ी रियासतों के राजनीतिक पटल से गोरखों की रवानगी और अंग्रेजों के आगमन का संकेत देती है? सगौली की संधि, लाहौर की संधि, बिलासपुर की या फिर लुठियाणी की। करेक्ट आंसर ऑप्शन है संगौली की संधि। उन्नीसवीं सदी की पहली चौथाई के दौरान गोरखों और अंग्रेजों के मध्य के स्थान पर निर्णायक युद्ध हुआ। जातक हिल्स में, हरिपुर धार में, सेनधार और Dharti Dhar. Option A correct answer Jatak hills. Question twenty three, अठारह सौ चौदह पंद्रह ईस्वी के आसपास गोरखों गोरखाओं और बुशहर रियासत के बीच निर्णायक लड़ाई जिसमें गोरखाओं को भगा दिया गया कहाँ हुई थी?
अरहाल में, करासा में, चीड़गांव में, ऑप्शन डी खदराला में। Correct answer option C Chirgaon में। ट्वेंटी फोर, अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी के लगभग ब्रिटिशों के खिलाफ कांगड़ा ग्रुप ऑफ स्टेटस की कौन सी देशी रियासत उपद्रव में उठ खड़ी हुई? Option A Siba, B Nurpur, C Jaswan, D Guler. Correct answer B Nurpur. Question twenty five, अंग्रेजों की पहली नसीरी बटालियन में थे Rohilla, Jat, Gorkha, Rajput. Correct answer है सी गोरखा। नालदेहरा की प्राकृतिक सुषमा से अभिभूत होकर एक ब्रिटिश वाइसराय ने अपनी बेटी का नामकरण वहीं कर दिया था, वह था Lord Minto, Lord Curzon, Lord Elgin, Lord Dufferin. Correct answer option B Lord Curzon ने। Now twenty seven, देशी राज्यों के अंत के सिद्धांत की रचना किस गवर्नर जनरल ने की थी? Lord Carnival Cornwallis, Lord Hardinge, Lord Dalhousie, Lord Canning. Correct answer C Lord Dalhousie. यूरोपीय यात्री मूरक्राफ्ट ने हिमाचल प्रदेश का भ्रमण कब किया था? अठारह सौ अस्सी बासी, अठारह सौ पचपन छप्पन, अठारह सौ बीस बाईस, अठारह सौ पच्चीस सत्ताईस। करेक्ट आंसर अठारह सौ बीस बाईस, option number C. Lord Mayo किस वर्ष पहली बार मंडी आए? अठारह सौ बासठ में, अठारह सौ छियासठ, अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ छिहत्तर। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी अठारह सौ इकहत्तर में। लबंगरा के जागीरदार को राजा की उपाधि किस वर्ष प्रदान की गई? अठारह सौ सत्तर में, अठारह सौ नवासी, अठारह उन्नीस सौ नौ में, उन्नीस सौ उन्नीस में। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी उन्नीस सौ नौ में। ब्रिटिश सरकार से सनद प्राप्त करने वाली अंतिम ठकुराई निम्नलिखित में से कौन सी थी? कुमार सेन, कुठार, दरकोटी और Tharoj. Correct answer option D Tharoj. Now question thirty two, Bushahr रियासत में रीत विवाह की प्रथा किस वर्ष समाप्त कर दी गई? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ तीस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ पच्चीस। नौ तैंतीस, जतोग विद्रोह अठारह सौ सत्तावन में हुआ, जिसका नेतृत्व किसने किया था? महाराजा रणजीत सिंह, भीम सिंह, गुरु गोविंद सिंह, संसार चंद। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी भीम सिंह ने। नौ चौंतीस, किस एकमात्र पहाड़ी शासक ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के दौरान ब्रिटिश सरकार को सैन्य व वित्तीय सहायता नहीं दी? कहलूर का शासक, बुशहर का शासक, सिरमौर का शासक, मंडी का शासक। Correct answer option B Bushahr का शासक। थर्टी फाइव, अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के दौरान बुशहर राज्य का शासक कौन था जिसने ब्रिटिशों के विरुद्ध क्रांति में हिस्सा लिया? राम राजा मोहिंदर पाल, राजा उमेर सिंह, राजा शमशेर सिंह, राजा Ram Singh. Correct answer option C Raja Shamsher Singh. Question thirty six, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध उठ खड़े होने के लिए जनता को प्रेरित करने वाले जननायक प्रताप सिंह की शहादत कहाँ हुई थी? धर्मशाला में, शिमला में, जोगिंदरनगर में, सिरमौर में। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए धर्मशाला में।
क्वेश्चन थर्टी सेवन, निम्नलिखित राजसी मुखियाओं में से कौन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अंग्रेज़ों के साथ रहा? राजा मोहनचंद, गोवर्धन सिंह, राम सिंह, फतेह प्रकाश। करेक्ट आंसर है option C Ram Singh. Question thirty eight, भाई दो ना पाई आंदोलन किस आंदोलन का विस्तार था? स्वदेशी का, असहयोग का, भारत छोड़ो का, सविनय अवज्ञा का। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी सविनय अवज्ञा का। क्वेश्चन थर्टी नाइन, किसने आज़ादी तक काले कपड़े पहनने की सौगंध ली थी? बाबा काशीराम, पंडित गेंद गेंदामल, पदमदेव और ऑप्शन डी है भागमल सोंठा। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बाबा काशीराम। शिमला से भारत छोड़ो आंदोलन का संचालन किसने किया था? सोमनाथ ने, चौधरी शमशेर सिंह ने, राजकुमारी अमृत कौर ने, Baba Kashiram. Correct answer option C Rajkumari Amrit Kaur. Question forty one, Himalayan hill states regional council का गठन किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ छप्पन। ऑप्शन सी उन्नीस सौ छियालीस करेक्ट आंसर है। सुकेत सत्याग्रह अठारह फरवरी 1948 का नेतृत्व किसने किया था? करमचंद ठाकुर ने, पंडित पद्मदेव ने, हरिदास ने, ऑप्शन डी कोई नहीं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी पंडित पद्मदेव ने। Now question forty three, Himalaya रियासती प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? 1942 में, 1923, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ छियालीस में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ उनतालीस। धामी रियासत में प्रेम प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ चौंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतीस। ये रही आज की वीडियो। बाकी और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को एक्सप्लोर कर सकते हो, बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, वीडियो को शेयर कर सकते हो। And thanks for watching.